तो हम किस से शुरू कर रहे हैं? अरे नहीं, खट्टा एश्प्रे कैंडी? ओ, इतना खट्टा, या तो जरुवत से ज़्यादा था? जैस, अब तुम्हारी बारी है, अपने डिश को देखने की किन्ता करने की कोई जरुवत नहीं है, मेरे लिए और गम ए, और यह ब्लू भी है, जैसा मुझे पसंद है मैं इसे खोलने के लिए तैयार हूँ, और इसे खाने के लिए भी कितना स्वादिस्ट और कितना बड़ा क्यों ना चीजों को थोड़ा दिल्चस बनाया जाए और इस दौर के लिए एक टाइमर लगाया जाए यह बहुत आसान लग रहा है, चलो इसमें कुछ खटा स्वाद मिलाते है ओ, इसकी सुरुआत अच्छी हुई थी ओ, अब चलो, मुझे यकीने कि अभी भी मज़ेदार होगा, शुरू करो यह बयानक है, मुझे यह बिल्कुल पसंद नहीं है बिचारी लड़की, मैं बस अब यह सब खत्म कर दूँगी यहाँ, अब बस थोड़ा सा बचा हुआ है, जैस तुमने यह कर लिया हो गया, मैंने सच में कर लिया मैं पहले, कितना प्यारा है यह एक स्वादिस बोतल पॉप है इसका ओपरिभाग मीठा और अच्छा है ओ, और अंदर भी कुछ है यह अच्छा और खट्टा है थोड़ा और प्लीज ओ, यह बहुत अच्छा है मैं तो रूखी नहीं पा रही हूँ जैस, कभी-कभी तुम बिल्कुल बच्चों की तरह करती हो एक टॉइलेट? क्या यह सच में कुछ खाने वाला है? और इसके अंदर क्या है? मुझे लगता है कि मुझे इसे चक कर देखना चाहिए मेरे लिए भी खटा पाउडर कितना स्वादिस्ट है मुझे दुगना हिस्सा मिला है मुझे यह पसंद आया यह कैसे शोर है? चांद जैस सांथ हो जाओ लो अपनी बोतल लिलो अब ठीक है बहुत अच्छा कितनी अच्छी लड़की हो चल लो उचीत रुप से तै करते है कि पहले कौन देखेगा यह मैं जीत गई माफ करना कोई गलत तरीका नहीं देखो कितना विशाल पॉप रॉक यह चीज हमारे मुँँ में विस्फोर्ट करती है मुझे आस्टर है इस सिरिंज में क्या होगा यह मीठा है यह अद्बुद लग रहा है अब इस सबसे महत्पुनी से चक कर देखने का समय है मैं अपनी जीप पर बहुत सारे चिरकने जा रही हूँ मैं मैसूस कर रही हूँ कि सारे पॉप हो रहे है ओ, क्या होगा अगर मैं इसी सीरप से ढग देती हूँ तो यह तो और भी अच्छा हो गया अब मुझे इतनी उर्जा मिल गये कि मैं पूरी राद दान्स पार्टी के लिए तयार हूँ बहुत बुरा हुआ, तुमारी कैंडी इतनी जल्दी खत्म हो गई क्या मुझे देखना चाहिए कि मुझे क्या मिला है आ, एक बिच्छु वाला सकर मुझे तुरंट जैस की और ध्यान देनी की जर्वत है जैस, मदद पहुँचने ही वाली है अब मेरी प्रात्मिक चिकित्सा के ज्यान का परिक्षन करने का समय है धन्यवार डॉक्टर, मैं बेहतर महसूस कर रही हूँ तो फिर तुम्हे अपने डेश को खाने में सक्चम होना चाहिए यह वास्तम में स्वादिस्ट है देखो, तुम बिना मतलब के डर रही थी हाँ, बिना मतलब के नहीं, इस बिच्चु को देखो जरा रुको, मुझे लग रहा है, यह सिर्फ एक खिलोना है इस बार मुझे दिख रही है, नीली आखे वाँ, वे बहुत सुन्दर है, देखो, वे कितनी साज्टा से हमारी और देख रहे है वाँ, अब मैं उन्हें खाने के लिए जा रही हूँ ओ, बहुत बढ़िया, और इसे जैली सिर्फ से भरा गया है, बहुत अच्छा इमानदारी से कहूं तो मुझे तुमसे जलन हो रही है यह चीज केवल खाने के लिए अच्छी नहीं होती है अरे जैस, इधर देखो बस मजाग कर रही थी, तुम तो बस ऐसे ही तुमारे छोटे से मजाग से मैं तो लगबख भूली गई थी अपने डिश के बारे में और मुझे मिले है नीली गमबॉल बहुत बहुत धन्यवाद, एक दम सही वैसा ही जैसा कि मैं उमीद कर रही थी ओ, मेरी जिप पूरी तरह से नीली हो गई है अब समयल कर रहो है मा, थोड़ा बदला लिने का समय है आओ, नहीं, डरा दिया वाओ, मुझे अपनी किस्मत पर विश्वास नहीं हो रहा है एक पूरी बाल्टी गमी कैंडीज, यह तो एक सपनी के सचोनी की तरह है कितने मीठी और मुलायम और उससे भी बहुत ज़्यादा हाँ, उंगलियों को क्रॉस करके रखती हूँ कि मैं भी उतनी ही वागशाली निकलूँ यह क्या है, यह टूथपेस्ट की तरह दिख रहा है लेकिन इसका स्वाद बेतर होना चाहिए मैं थोड़ा खा कर देखती हूँ ओ, यह चीनी का जेल है आप जोकी मुठाने में कोई डर नहीं है या तो कुछ बड़ा करो या अपने घर जाओ जैस, मेरे पास एक जीनियस आइडिया है हम दोनों अपने अपने ट्रीट को एक साथ मिला देते हैं मुझे मेरा चमच मिल गया है क्यों नहीं हम आगे बढ़ें और शुरू करें मैं तैयार हूँ बहुत असमाने लग रहा है वाव यह चबाना थोड़ा कठिन है लेकिन प्रयास करने में कोई हानी नहीं है मैं तुम्हारी बात से सहमत हूँ मुझे दूसरा चाहिए और तीसरा मुझे भी मैं रूप नहीं सकती जब तक कि पूरी बाल्टी खाली ना हो जाए ओ ओ खाली हो भी गया जो परंपरा चली आ रही है उसको तोड़ने का कोई मतलब नहीं है इसलिए मैं पहले मुझे थोड़ा भी अंदाजा नहीं है कि यह क्या है बेतर होगा कि मैं इससे पहले किसी कागज पर जाच कर लूँ ओ यह तो जलनी लगा ओ यह तो चिंता जनक है फिर इसका आसर मेरे उपर क्या होगा केबल एक ही तरीका है पता लगाने का मैं जोखिम लेने से नहीं डरती मैं ठीक हूँ पता नहीं इसका स्वाद कैसा होगा मुझे यह पसंद आया मैं थोड़ा और लूँगी अरे नहीं इस तरह बहुत खटता है मेरी आखे इससे फर्फडा रही है मुझे आसा है इससे कुछ बेहतर मिलेगा चम्मच फिर शुरू करती हूँ अगर मैं थोड़ा सा इसका चिरकाव कर देती हूँ तो बुरा तो नहीं मानोगी मुझे दो मैं देख रही हूँ कि तुम्हें यह सब पुरे जोशे कर रही हो वाँ, यह अद्बुद है मैं वह लूँगी मुझे इस बात का अंदाजा नहीं था कि तुम्हें खटी चीजे बहुत पसंद है रुखो, क्या, यह वैसा नहीं है जैसा तुम चाहती थी यह हुआ पर यह खटा और मीठा का सयोजन लाजवाब है स्वाद का एकदम सही संतुलन तुम शुरू करो जैस यदि तुम ऐसा कहती हो तो ठीक है वाँ, कितनी सुन्दर चीनी क्रेश्टल यह किम्ती गहने की तरह देख रहा है और इसका स्वाद लाजवाब है बस इसके साथ सावधान रने की जरुवत है जब तक तुम इसका स्वाद ले रही हो तब तक मैं देखती हूँ कि मुझे क्या मिला है वाँ, यहीरे, मेरे साइस का है मुझे निश्चित रूप से अब इस पुरानी चीज़ की जरुवत नहीं है मुझे इसके बदले सही चीज़ मिल गई है यह तुम मंत्र मुग्द कर रहा है तुम इसके साथ एक स्टार की तरह लग रही हो यह किवल देखने में ही अच्छा नहीं है बलकि इसका स्वाद भी सही है अरे, एमा, वा क्या है? इसके बारे में पता नहीं ची, इस कितना बुरा है मैं अब और नहीं चाहती मैं बस अपने इस चीनी से बने हीरे से ही काम चलाऊंगी यह सही नहीं है, तुम्हें यह लेना ही होगा आरे, नहीं, तुमने मेरी अंगुठी बरबाद कर दी है कितना खराब वापस से ठीक हो गया पहले जाना मेरे लिए ठीक रहता है हलाकि शायद मुझे अपने मन से पहले नहीं जाना चाहिए यह टॉक्सिक कैंडी है मैं तो सोच भी नहीं सकती कि लोग इसे कैसे खाते है ठीक है, अब पीछे नहीं हट सकती, मैं इसे समाल सकती हूँ ओ नहीं, मेरी तो जी भी जलने जैसी हो रही है अपने को समालो जैस, ऐसा लग रहा है कि मेरा मुझ फट रहा है कितना भयानक है अच्छी बात है कि मैं फिर से भागेशाली हूँ मुझे यह काफी पसंद है मैं इसका एक बड़ा पैकेट पाकर उत्साहित हूँ मैं इसके साथ शुरू करूँगी कितना स्ट्रेची है देखो मैं इसे कितनी दूर तक खीट सकती हूँ जैस हाँ हाँ, मैं देख रही हूँ इसके साथ कुछ और भी था मुझे लगता है इसमें भढ़ने के लिए फिलिंग जितना ज़्यादा उतना अच्छा अरे नहीं, यह एक गल्ती थी मैं बस बुरे वाले को हटा कर अच्छा का आनन लूँगी ठीक है, अभी के लिए हो गया रुको, मेरे पास तुम्हारे लिए एक सर्प्राइज है पर इसके लिए मुझे तुम्हारे आखे बंद करनी होंगी मैं तुम्हारे लिए कुछ बहुत ही स्वादिश लेकर आने वाली हूँ पूरा मूँ खोलो कितना घिनोना है, यह क्या था मैंने इससे बुरा कभी कुछ नहीं खाया है और मैं इधर सोच रही थी कि तुम्हें पसंद आएगा ओ, जरा रुको, हमारे पास यह कौन सी विशालकाई डेश है ओ, इतना बड़ा बर्गर, मैंने इससे पहले कभी नहीं देखा एमात अपना तुरंट खाने के लिए तयार है यह बहुत स्वादिश दिख रहा है और इससे उसकी भूफ काफी बढ़ गई है हाला कि कुछ कैचप की जरुवत है जबके लेली अपने दोस्त की मदद करने की कोशिश करती है एमात थोड़ी शरारत के साथ आती है क्यो ना इस कपड़े को उस बर्गर की उपर चीज की जगह डाल दे यह मज़ेदार होने वाला है ओ वो उसके चाल में फस गई चोटी शी लड़की जो गुलावी रंग में है उसने उसकी ताकत को कम करके आंका और वो बर्गर टुकडों में विखर गया अब इसे साफ करने में तो बहुत समय लगेगा आएक सकर या किनन बुरा नहीं है लेकिन थोड़ा छोटा जरूर है वही हमारी दूसरी प्रतियोगी के पास एक असली खजाने का टुकडा है अब यही तो वह चीज है जिसका सपना सभी मीठा पसंद करने वाले देखते है एमा का इसे शेर करने की कोई योजना नहीं है और लिली घोटनों पर बैटकर कोई भीव नहीं मांग रही है वो आपने छोटे हिसे का यथा संभवानन लेगी इसका फ्लेवर आस्टरजनक रूप से स्वादिस्ट है इसलिए लिली बहुत खुश है पता नहीं एमा इतने बड़े सकर को कैसे खाने की योजना बना रही है ओ, खुश तो बताओ कि उसके पास कोई योजना है मुझे तो डर है कि इस तरह से तो इस दौर में पूरे दिन लग जाएंगे बोरिंग या नहीं एमा इसके लिए कोई भारी भरका मुपकरन लेकर आई है अच्छी सोच है वा, अब इसे तो कोई आवस्तकार कहीं सकते हैं हाला कि, जड़ा रुको, यह कैसी गंद है ओ-ओ, उसकी जीब ठीक तो है उसे जरूर दर्द महसूस हो रहा होगा लीली, अपने दोस्त को बचाओ, जल्दी और एक बाल्टी पानी और एमा की जीब ठंडी हो गई हाँ, कभी-कभी बहुत जल्दी करना अच्छा नहीं होता जड़ा रुको, हमने कोई कैट्टस ओर्डर नहीं किया है यह खाने वाली चीज़ नहीं है, और यह भयानक कटीले भी है अब समय है कुछ उपाय लगाने का अच्छी बात है कि आमा किसी भी बात को जल्दी सोच लेती है बिनना काटों की यह पौधा बेतर दिखता है ओ, पर इसका स्वाद अभी भी बहुत खराब है लेली और भी बेतर तरीके के साथ आती है ऐसा लग रहा है कि वो बिल्कुल ताजा हो गई है अब आगे बढ़ती हुए गम कैक्टस से हजार गुना बेतर होता है इस चीट से हर किसी को प्यार होता है ये दोनों भी कोई अपवाद नहीं है एमा पहले ही अपने रोल को खोल चुकी है और अपने काम पर लग चुकी है हम सभी जानते हैं कि आगे क्या होने वाला है अब यह एक बहुत बड़ा बबल बनने जा रहा है खैर वो तब तक था जब तक कि लेली की नजर उस पर नहीं पड़ी थी और बूम एमा आप कुछ-कुछ मॉंस्टर की तरह दिख रही है ठीक है लिली, हमें दिखाओ कि तुम्हें क्या मिला है क्लासिक गुलाबी बबल गम, सबसे अच्छा एमा यह भूली नहीं है कि उसके बबल के साथ क्या किया गया था और उसे बदला लेने के लिए एक दूस्ट योजना मिल गई है जबकि लिली अपने गम को चबाने में बैस्ट है वहीं एमा यह देखने के लिए इंतजार कर रही है कि इस सब का भविस समापन कैसे होगा ओ, यह कुछ ऐसा है जिसे आप रोज नहीं देखते तुम्हारी यात्रा शुब हो लिली, बाद में मिलते है तैयार हो जाओ लड़कियों इन होटों को देखो, क्या आमा ने इतने बड़े होटों का सपना देखा था? पता नहीं उसे इतने बड़े आकार का चाहिए या नहीं अलकि यह भी अद्बुत रूप से स्वादिस्ट है उंगली चाट कर खाने जितना स्वादिस्ट ओ, और इसके अंदर एक सर्प्राइस फिलिन भी टाली गई है मैं बस सोच सकती हो कि यह कितना स्वादिस्ट होगा एमा को तो यह कमाल का लग रहा है लगता है कि इस स्ट्रीट के साथ कुछ परिनाम भी आए है अच्छी मुझ है एमा बास्तर में यह उस पर बुरा नहीं लग रहा है आपको क्या लगता है लेली को बहुत मजा आ रहा है पर एमा को मजाग बनना पसंद नहीं है निरास मत हो दोस्त अपने घुसे में वह बगल में बैठी हुई लड़की पर हमला करती है कुछ भी जो उसके उपर से ध्यान हटा दे एमा इस हद तक गई कि उसके सिर के उपर सिरप गिरा दी कितनी असिस्ट है हुआ कितना चिपचिपा है अब खेल उल्टा पड़ गया और एमा वापस से खुश है मैकरोन्स ओ मुझे तो बहुत ही जलन हो रही है इस समय यह बहुत स्वादिश दिख रहा है जैसा कि आप कह सकते हैं लिली इस हलके और कुरकुरी चीज की बहुत ब़री प्रशन सक है इसके तो वह सौ भी खा सकती है पर इसके वज़े से वह एमा के साथ कोई शरारत करने से नहीं रुकेगी जो उसके चाल में हर बार फस जाती है आँखे बंग करना उसके एक बहुत बड़ी गलती हो गई ओ लिली लगबग पकड़ाने ही वाली थी और अब वह होने ही वाला है उस काली मिर्च का स्वाद उसे किसी भी समय परिशान करने ही वाला है ओ जैसा कि मुझे लगा था यह तीक ही जलन प्यार और चुनोती में सब कुछ जायज है एमा इसे ही खेल कहते है वाह अब यह कुछ असामान्यसा है चलो इस रहस्य को मिल कर सुझाते है ठीक है यह किसी तरह का गवी शीट की तरह दीख रहा है पर यह है क्या एमा यह देखने जा रही है कि उस बैंग में क्या है जो से मिला है यह तो कुछ आलग ही होने वाला है यह एक पॉप रॉप का विशाल पैकेट है इसलिए मुझे ऐसा लग रहा है कि इस पॉप रॉप को उस शीट पर चिरग कर उसे रोल करने की योजना है बहुत बढ़िया आप यह एक विश्पोट मज़ेदार और स्वादिस्ट लिली अपने दोस्त के प्रदर्शन को दोहराने के लिए तयार है पर एमा उसके किसी भी काम को आसानी से नहीं होने देगी लिली जितना चाती थी उससे थोड़ा ज़्यादा लिली तुम इसमें से थोड़ा हटा आ सकती थी बहुत ज़्यादर शक्ति एक अच्छा विचार नहीं है ओ शुक्र है कि उसका चेरा आभी भी एक टुकडे में है उफ बाल-बाल बच गई एमा यह मज़ाक तो खतरनाक रुप ले लिया अगली बार साफधान रहे न खेल जाड़ी है और हमारी प्यारी लड़कियों को आगे मिली है बहुत ही दिल्चस बोतले बच्चे के वल इस तरह की मीठी कैंडी फ्लेवर से भरी हुई बोतले पाने का सपना ही देख सकते है हाला कि कुछ ऐसा लग रहा है कि उस बोतल से पीना विशेश रूप से अच्छा नहीं है ओ लीली अब एमा के चिड़ाने को बरदास नहीं करेगी वो अपने बोतल को पकड़ लेती है और पिचकारी के तरह उप्योग करते हुए एमा के उपर वो मीठा धार छोड़ती है चलो अब शांत हो जाओ और अब अंत में कोला दो रंगों में गुलाबी यह तो निश्चिते कि यह नया है पर लेली को इसको आज माने में कोई दिल्चस्पी नहीं है वो सादरन वाले का एक घूट लेना चाहती है एमा अंत में पूरी तरह से भिंग चुकी है बस हो गया अब और बरदास नहीं होगा एमा पहले अपनाएगे चाल का इस्तिमाल करेगी अब डिजर्ट सब के लिए है